नया विधायक दल का नेता चुना गया है। सभी खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। sambit patra जी राष्ट्रीय प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के हमारे साथ जुड़ गए हैं। नवीन चौमाल साहब हमारे साथ जुड़ गए हैं। हमारे तमाम सहयोगी हैं हमारे साथ यहाँ पर स्टूडियो में। आलोक मेहता जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, आशुतोष जी वरिष्ठ पत्रकार हैं। इन सब की नजर से समझेंगे क्या कुछ हो रहा है। लेकिन sambit patra जी, ये आप विदेश गए और ये देखिए Maharashtra में कैसा तूफान आ गया है। संभालने के लिए आज की सुबह आप जब बैठे हैं, बड़ा महत्वपूर्ण दिवस है। 26/11 को श्रद्धांजलि आज दी जा रही है शहीदों को। और दूसरी तरफ देखिए ये सियासी तूफान जिसमें the great MLA बाजार लगा हुआ है। बीते दिन की परेड और उसके बाद भी तमाम दावे आप कहते हैं आपके साथ है, वो कहते हैं उनके साथ है। इन सब के बीच लोकतंत्र कहीं पर फंसा हुआ है। और मेरा सवाल आपसे यह है, तीन बिंदु, जिसका विप चलेगा उसकी सरकार बचेगी, जिसका स्पीकर होगा उसकी सरकार बच पाएगी। ऐसी परिस्थिति बनने हुए के बीच में अजीत पवार का गायब रहना, बीते दिन devendra fadnavis जब बैठक ले रहे थे कार्यभार संभालने के बाद वहां नहीं थे, आज भी बताया जा रहा है उनकी कोई जानकारी नहीं है। शहीदों, शहीदों को श्रद्धांजलि देने fadnavis साहब गए हैं, वहां भी नहीं है। क्या समझे, बहुत बड़ा गलत कदम उठा लिया आपने ये शपथ ग्रहण करके अजीत पवार के साथ, क्योंकि उनकी खुद की पार्टी ने उन्हें नकार दिया।
देखिए अंजना जी, पहली बात तो है कि आज का मुख्य सवाल है कि आपने जो पूछा भी मुझसे कि संविधान कहाँ फंसा हुआ है, लोकतंत्र आज कहाँ फंसा हुआ है। बड़े दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि लोकतंत्र आज कहीं ना कहीं होटलों के बीच फंसा हुआ है, संविधान आज होटलों में कैद है। और देखिए आज 26/11 है, आज कोई साधारण दिन नहीं है। और आज हम होटलों की तस्वीर देख के याद करते हैं कि किस प्रकार से उन बेगुनाह लोगों को जो होटलों में रह रहे थे आज से 11 साल पहले उन्हें मार दिया गया था, उनका कत्ले आम हुआ था और किस प्रकार जाबाज सिपाहियों ने उन्हें बचाया था। आज 11 साल बाद एक अलग परिपाटी है, एक अलग विशेषता है और वो विशेषता है कि दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि नैतिकता की जीत होने के बावजूद भी आज ये सवाल भारतीय जनता पार्टी से पूछा जा रहा है। आज लोकतंत्र और संविधान आज छुट्टी मना रही है कहीं ना कहीं होटलों में कैद होकर, एक होटल से दूसरे होटल, दूसरे होटल से तीसरे होटल। जो लोग मुंबई जा नहीं पाए हैं, जो लोग मुंबई के होटलों को जानते नहीं हैं, आज तमाम भारतवर्ष कौन-कौन से होटल कहां-कहां मुंबई में हैं वो सब जान चुके हैं। बिल्कुल सही कहा आपके रिपोर्टरों ने, कहीं ना कहीं एक पेड हॉलीडे पैकेज इन सारे एमएलओ को दिया गया है। अंजना जी, दो विषय हैं, एक तो टेक्निकल विषय है तकनीकी, और दूसरा है नैतिकता। टेक्निकल विषय बहुत सारे हैं कि प्रोटेम स्पीकर बनना चाहिए कि नहीं, कैसे होगा, इन सब विषयों पे 10:30 बजे अभी सुप्रीम कोर्ट कहेगी। मगर नैतिकता आप देखिए, मैं कल से सुन रहा हूं अघाड़ी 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 कि अघाड़ी की सरकार बननी चाहिए। जो लोग पिछाड़ी थे वो लोग कह रहे हैं कि हम अघाड़ी बनेंगे। अरे आप 105 एक पॉलिटिकल पार्टी लेके आई, आप 105 के कंधे पर बैठकर 56 लेकर आए, और दूसरे जो 44 हैं मात्र 44। वो कह रहे हैं कि हम अघाड़ी हैं, आप कैसे अघाड़ी हैं? जनता ने आपको पछाड़ा है, आप पिछाड़ी है। और याद रखिए, लोकतंत्र का तकाजा है, लोकतंत्र में जनता ही जनार्दन है। जनता ने जिसे अघाड़ी बनाया है वो अघाड़ी रहेगा, जनता ने जिसे पिछाड़ी बनाया है वही पिछाड़ी रहेगा।
संबित जी, संबित जी, अगाड़ी पिछाड़ी में मत उलझिए, लोकतंत्र आंकड़ों से चलता है। और इसीलिए दो आपकी बातों पर मेरा ये कहना है कि एक तो आपसे बचाते हुए विधायकों को फिर रहे हैं वो वो कहते हैं आपके पास सत्ता है, ताकत है, पैसा है, आप उसका इस्तेमाल करके उनके विधायकों को खरीद लेंगे, ये डर उन्हें सताता है। दूसरी बात, कौन बहुमत वाली पार्टी है यही चलाएगा ना, वही चलाएगा गठबंधन, वही चला पाएगा सरकार। आप बड़ी पार्टी, उससे क्या होता है? इस बात की इजाजत उन्हें संविधान देता है कि तीनों मिलकर सरकार बना सकते हैं, फिर आप कैसे रोक सकते हैं उन्हें? कैसे नैतिकता का आप कोई धुरी खड़ा कर सकते हैं?
देखिए
क्योंकि नैतिकता की धुरी पर फिर होगा कि अजीत पवार के साथ रातों रात सब कुछ करने की क्या जरूरत थी? सुबह सुबह की सूरज की किरणें भी नहीं आई थी, आपने आखिर प्रोटोकॉल तक फॉलो नहीं किया, दूरदर्शन जैसे पब्लिक ब्रॉडकास्टर तक को जानकारी नहीं हुई, पूरा शपथ करा दिया आपने। ये क्यों ना पूछा जाए आपसे?
गोवा में गाड़ी कौन था?
अंजना जी, मैं दोनों प्रश्नों का उत्तर देता हूं। पहला प्रश्न आपका कि हमसे डर के ये सारे विधायक होटल होटल फिर रहे हैं। देखिए, ये विधायक किस काम के, जो मतलब at a drop of the hat जो बिक सकते हैं, मतलब आप आवाज करिए और वो बिक जाते हैं, ऐसे विधायक किस काम के? इतना डर किस विषय का?
आवाज से नहीं बिकता सर, कोई पेटियों से बिकता है।
देखिए, जो विधायक आज बिकने,
आवाज से नहीं बिकता कोई, पेटियों से बिकता है।
नहीं मैं बता रहा हूं ना, नहीं नहीं मैं नहीं नहीं मैं बता रहा हूं, अगर पेटियों से भी कोई विधायक बिक जाए, वो विधायक किस काम का, वो पॉलिटिकल पार्टी किस काम की? आप बताइए, भारतीय जनता पार्टी ने तो अपने एक भी विधायक को कहीं नहीं छुपाया, क्योंकि हम गर्व से कहते हैं हमारे विधायक बिकाऊ नहीं है। हमारे विधायक चाहे पेटी दर पेटी कितने भी पेटी दे दीजिए, वो कहीं और नहीं जाएगा, वो जनता के साथ खड़ा होगा। ये Congress वाले, ये Shiv sena वाले, इनको इतना डर क्यों है कि इनके सारे विधायक बिकाऊ हैं कि पेटी देखते ही इनको लार टपकना शुरू हो जाएगा और ये साइड स्विच कर लेंगे। देखिए, ऐसे विधायक कोई काम के नहीं जो पैसे देखते ही लार टपकाने लगे और जो बिक जाए। नंबर दो, जो आपका विषय था कि लोकतंत्र का तकाजा है कि नंबरों के आधार पर ही सरकार बनता है। देखिए, गवर्नर साहब ने उतना समय दिया था, गवर्नर साहब ने Shiv sena, NCP सबको बुलाया था कि आप आइए, आप सरकार बनाइए। उससे पहले संजय रावत जी, जो मुझे बहुत कष्ट हो रहा है कहने में, मगर संजय रावत जी अब हिंदुस्तान के नए पॉलिटिकल सिनेरियो में नए चीयर लीडर आए हैं बहुत दिनों बाद। पहले लोग रा, लोग राहुल गांधी पे तंज कसते थे, आज राहुल गांधी जी बैक बेंचर हो गए हैं और संजय रावत के ऊपर जिस प्रकार से तंज कसा जा रहा है वो आप देख रहे हैं। संजय रावत कह रहे थे हमारे पास 175 एमएलए हैं। अभी कल मैं उनका बयान देख रहा था कि 10 मिनट के अंदर आप बुलाइए, हम 10 मिनट के अंदर 170 विधायक खड़े कर देंगे।
हाँ।
उस दिन भी कह रहे थे, याद है ना, जिस दिन रिजल्ट आए थे उसके दो दिन बाद कह रहे थे कि हमारे पास 175 है, आप हमें मौका दीजिए, हम हमें अभी खड़ा कर देंगे 175। क्यों नहीं खड़ा करते हैं? अंजना जी, लोकतंत्र कहती है होटल के फ्लोर पे कभी भी परीक्षण नहीं होता है, परीक्षण शक्ति परीक्षण होता है।
तो वो विधानसभा के पटल पे, फ्लोर पे होगा, not on the floor of hotel but on the floor of parliament और हाउस।
ठीक है, मेरा आखिरी सवाल जानबूझकर आपने भूल भुला दिया क्या?
आखिरी सवाल कौन सा था अंजना जी, दोबारा पूछ लीजिए, बहुत सवालों का बौछार है बाकी पर।
आखिरी सवाल यही था सर कि पब्लिक ब्रॉडकास्टर दूरदर्शन तक को जानकारी नहीं दी थी, सब कुछ रातों रात करने की क्या जरूरत थी? और यह भी बता दीजिए कि सर गोवा में आघाड़ी कौन था?
देखिए अंजना जी, जहां तक मैंने आपके सवाल को गुल कर दिया, बिल्कुल नहीं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता तो आपके सामने बिल्कुल खड़ा है। ये पब्लिक कोर्ट है, आपका जो कोर्ट है ये पब्लिक कोर्ट है, मीडिया, उसके सामने हम प्रश्नोत्तर के लिए खड़े हैं। मैं सवाल पूछता हूं, कहाँ है, कहाँ है Shiv sena का स्पोक्स पर्सन, कहाँ है Congress का स्पोक्स पर्सन? क्यों गायब है ये Shiv sena और Congress के स्पोक्स पर्सन? क्यों नहीं आते हैं? क्योंकि ये लोग नैतिकता के तराजू में अगर तुलेंगे तो इनका पलड़ा हल्का होगा, इसलिए ये लोग आज टीवी से नदारत है। हम यहां क्वेश्चन फेस करने आए हैं। अंजना जी, जहां तक आपका ये सवाल है कि हमने रातों रात क्यों शपथ ग्रहण करा दिया, कोई रातों रात नहीं किया है। ब्रह्म मुहूर्त में शपथ हो, शपथ हुआ था, अच्छे समय पे शपथ हुआ था। पूरे दुनिया को ट्वीट करके स्वयं प्रधानमंत्री जी ने शपथ ग्रहण के बारे में बताया। और तो और अभी मैं सुन रहा था, हमारे आशीष शेलार जी बता रहे थे, अजीत पवार जी की चिट्ठी आई थी जिसमें 54 विधायकों के समर्थन के हस्ताक्षर थे और यह चिट्ठी आज सुप्रीम कोर्ट में भी सबमिट हो रखा है। तो कुछ भी चोरी छुपे नहीं है। वहां जो किसानों की हालत है Maharashtra में, मैं तो कहता हूं एक मुहूर्त भी, एक क्षण भी बर्बाद किए बिना लोगों की सेवा में लगना चाहिए।
ठीक है, चलिए ठीक है, विपक्ष ना सही, हम वो सवाल पूछ रहे हैं आपसे और आपसे जवाबदेही लेंगे इस पर, लेकिन जरूर एक दिन चर्चा होनी चाहिए कि तमाम राजनीतिक पार्टियां आज आखिर ऐसी पब्लिक बहस से टीवी पर आने से क्यों भाग रही हैं? सिर्फ दोष किसी और पर लगाकर कहीं वो इस आड़ में अपने सवालों से कतराने का काम तो देश के सामने नहीं करें। नवीन चौमाल साहब, मैं आऊंगी आपके पास।